नमस्कार, आप देख रहे हैं Equality News और मैं हूं काजल आपके साथ। चलिए नजर डालते हैं आज की प्राइम टाइम खबरों में इस वक्त की बड़ी खबरों पर। ज्ञानवापी मामले में कोर्ट ने अब अगली सुनवाई सोमवार यानी 23 मई को दी है। जिला न्यायालय ने यह फैसला सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद लिया है। वाराणसी कोर्ट में सर्वे रिपोर्ट दाखिल होने में शिवलिंग की जगह पर दर्शन पूजा समेत अन्य मुद्दों को लेकर 23 मई को सुनवाई होगी।
ज्ञानवापी मस्जिद श्रृंगार गौरी मामले में गुरुवार को होने वाली सुनवाई लगातार दूसरे दिन टल गई है। इस सुनवाई में शिवलिंग की जगह दर्शन पूजन समेत अन्य मामलों पर सुनवाई होनी थी। अब इस मामले की सुनवाई 23 मई को होगी। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के प्रति मिलने के बाद सिविल जज सीनियर डिवीजन रवि कुमार दिवाकर की अदालत ने यह फैसला लिया है। सर्वेक्षण की रिपोर्ट पूरी तैयार न होने की वजह से 17 मई से दूसरी तारीख ली गई थी, लेकिन अब एक बार फिर कोर्ट ने सोमवार को सुनवाई करने का निर्णय लिया है। 19 मई यानी गुरुवार को शासन की ओर से डीजीसी सिविल ने अदालत में अर्जी दी तो वही प्रतिवादी पक्ष ने ज्ञानवापी से जुड़े तमाम मामलों में आपत्ति दाखिल कर दी। इतना ही नहीं, प्रतिवादी पक्ष ने शिवलिंग मिलने के दावे पर कड़ी आपत्ति जताई है तो वही कई गंभीर आरोप लगाए हैं। इसके अलावा दोनों पक्षकारों को कमीशन की कार्रवाई की रिपोर्ट दी गई है।
पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान ने गुरुवार को गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात की। इस मुलाकात के बाद भगवंत मान ने कहा कि उन्होंने राष्ट्रीय सुरक्षा के मुद्दे पर चर्चा की। उन्होंने बताया कि केंद्र द्वारा सुरक्षा बलों की 10 और कंपनियां मुहैया कराई जाएगी। इससे पहले बताया गया था कि इस मीटिंग में मोहाली में इंटेलिजेंस हेडक्वार्टर्स पर हुए आतंकी अटैक की जांच पर चर्चा हो सकती है। भगवंत मान ने बताया कि गृह मंत्री ने कहा है कि आंतरिक सुरक्षा के लिए पंजाब को जो भी मदद चाहिए केंद्र सरकार देगी। बता दें कि पंजाब के विभिन्न किसान संगठनों से संबंधित किसान गेहूं की पैदावार कम होने पर पाँच सौ रुपये प्रति क्विंटल बोनस और 10 जून से पूरे पंजाब में धान की बुआई शुरू करने सहित अन्य मांगों को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं। हालांकि किसान संगठनों ने बुधवार को मुख्यमंत्री भगवंत मान से बात करने के बाद प्रदर्शन वापस लेने का ऐलान किया है। उत्तराखंड में आम आदमी पार्टी के नेता और चुनाव के दौरान पार्टी के सीएम फेस रहे कर्नल अजय कोटियाल ने बुधवार 18 मई को चौंकाने वाला फैसला लेते हुए पार्टी की सदस्यता से त्यागपत्र दे दिया है। उन्होंने ट्विटर पर सार्वजनिक रूप से अपने इस्तीफे का ऐलान करते हुए कहा कि वो पूर्व सैनिकों, बुजुर्गों, महिलाओं, युवाओं और बुद्धिजीवियों की भावनाओं को ध्यान में रखते हुए ये कदम उठा रहे हैं।
कर्नल कोठियाल ने आपसे अपना इस्तीफा ट्विटर पर पोस्ट करते हुए लिखा कि पूर्व सैनिकों, पूर्व अर्धसैनिकों, बुजुर्गों, महिलाओं, युवाओं तथा बुद्धिजीवियों की भावनाओं को ध्यान में रखते हुए वह आज 18 मई 2022 को आम आदमी पार्टी की सदस्यता से अपना त्याग पत्र दे रहे हैं। गौरतलब है कि कर्नल कोठियाल ने गत वर्ष अप्रैल में ही इस साल होने वाले विधानसभा चुनाव के मद्देनजर आम आदमी पार्टी का दामन थामा था।
स्कूल सेवा आयोग एसएससी भर्ती घोटाले पर जारी विवाद के बीच पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने बीजेपी की अगुवाई वाली केंद्र सरकार पर निशाना साधते हुए उस पर राजनीतिक बदले के लिए संघीय एजेंसियों का दुरुपयोग करने का आरोप लगाया है। मुख्यमंत्री ने कहा कि बीजेपी देश में तुगलकी शासन चला रही है और देश को बांटने की कोशिश कर रही है।
पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने गुरुवार को झाड़ग्राम से बीजेपी पर जोरदार हमला बोला। ममता बनर्जी ने यहां एक जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि बीजेपी देश में तुगलकी राज चला रही है। केंद्रीय एजेंसी के जरिए बीजेपी तुगलकी कांड चला रही है। किसी के भी पास स्वतंत्रता का अधिकार नहीं है। बीजेपी ने सारे अधिकार खत्म कर दिए हैं। ममता बनर्जी ने बीजेपी को ललकारते हुए कहा कि कानूनी प्रक्रिया से सही करने की जरूरत है, लेकिन बल के आधार पर अगर बीजेपी सोचेगी कि वे टीएमसी को झुका देंगे तो ऐसा नहीं होगा। ममता बनर्जी ने कहा कि नियुक्तियों में विसंगतियों को लेकर काफी कुछ कहा जा रहा है। अगर किसी ने कुछ गलत किया है तो कानून अपना काम करेगा। उन्होंने यह भी दावा किया कि राज्य की पूर्ववर्ती वाम मोर्चा सरकार के कार्यकाल के दौरान सरकारी नौकरियों की भर्ती में कई विसंगतियां थी और वह उससे जुड़ी जानकारी जल्द साझा करेगी। दरअसल पश्चिम बंगाल के सरकारी स्कूलों की नियुक्तियों में पाई गई कथित गड़बड़ियों के सिलसिले में केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो ने राज्य के मंत्री पार्थ चटर्जी से बुधवार की शाम को तीन घंटे से अधिक समय तक पूछताछ की थी। कलकत्ता हाईकोर्ट के निर्देश पर चटर्जी सीबीआई के अधिकारियों के सामने पेश हुए थे। अदालत ने भर्ती प्रक्रिया में अनियमितताओं को सार्वजनिक घोटाला करार दिया था।
भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व बल्लेबाज और कांग्रेस नेता नवजोत सिंह सिद्धू को रोड रेज मामले में एक साल कैद की सजा सुनाई गई है। कोर्ट ने चार साल पहले दिए अपने फैसले को ही बदल दिया है।
भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व सलामी बल्लेबाज नवजोत सिंह सिद्धू का विवादों से पुराना नाता रहा है। राजनीति में आने से पहले सिक्सर सिद्धू के नाम से मशहूर नवजोत सिंह सिद्धू कई बार विवादों में आए। रोडवेज विवाद भी उनके करियर के दौरान की ही घटना है। इस मामले में उन्हें एक साल की जेल हुई है। यह रोडवेज का मामला 1988 का है। नवजोत सिंह सिद्धू को पहले इस मामले में राहत मिल गई थी, लेकिन रोडरेज में जिस शख्स की मौत हुई थी उसके परिवार ने रिव्यू पिटीशन दायर की थी। अब उस पर सुनवाई करते हुए सिद्धू को एक साल सश्रम यानी कठोर कारावास की सजा सुनाई गई है। कोर्ट ने चार साल पहले दिए अपने फैसले को ही बदल दिया है। तब उन्हें एक हजार रुपये का जुर्माने पर छोड़ दिया गया था।
मिली जानकारी के अनुसार आज ही पटियाला जेल उन्हें लाया जा सकता है या फिर सिद्धू पटियाला में ही सरेंडर कर सकते हैं। बता दें कि नवजोत सिंह सिद्धू को पंजाब सरकार से 45 पुलिस कर्मियों की सिक्योरिटी मिली थी। सजा होने के बाद उसे भी वापस लेने के आदेश दे दिए गए हैं।
रशिया यूक्रेन युद्ध के बीच वहां फंसे भारतीय स्टूडेंट्स अपने देश वापस लौट आए हैं। एमबीबीएस की तैयारी कर रहे इन स्टूडेंट्स के सामने एक बड़ी समस्या आ गई है। कई स्टूडेंट्स ऑनलाइन पढ़ रहे हैं। ऑनलाइन क्लासेस में थ्योरी क्लासेस तो हो रही है, नॉलेज मिल रहा है, लेकिन प्रैक्टिकल नॉलेज मिलना बंद हो गया है, जिससे वो परेशान है। इसीलिए उन्होंने सरकार से डिमांड की है कि यहाँ के कॉलेजों में उन्हें प्रैक्टिकल की सुविधा उपलब्ध कराई जाए।
क्योंकि ऑनलाइन क्लासेस तो चल रही हैं बट डॉक्टर ऑनलाइन नहीं बनते, हमें कोई प्रैक्टिकल एक्सपोजर नहीं मिल रहा। It's a request to the Indian government कि हम लोग आगे चलकर इंडिया को ही सर्व करने वाले हैं। India needs doctors, so please help us and accommodate us here in Indian medical colleges so that हमारा फ्यूचर भी ख़राब नहीं हो।
मेडिकल फील्ड में प्रैक्टिकल्स बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि हमारे हो नहीं पा रहे हैं। तो गवर्नमेंट से हमारी यही डिमांड है कि जब तक आ, कुछ नहीं होता तो प्लीज़ हमको यहाँ पर अकोमोडेट करें ताकि हम प्रैक्टिकल सब देख पाएँ और हमारी पढ़ाई प्रैक्टिकल बेस्ड।
उत्तर प्रदेश के बिजनौर के चांदपुर में ट्रैफिक पुलिस को गाली देना और हंगामा करना एक डॉक्टर को भारी पड़ गया है। पुलिस ने डॉक्टर के खिलाफ सरकारी कार्य में बाधा डालने और गाली गलौज करने की धारा में केस दर्ज कर लिया है।
उत्तर प्रदेश के बिजनौर में ट्रैफिक पुलिस ने डॉक्टर की गाड़ी का चालान काट दिया, जिसके बाद डॉक्टर तैश में आ गए और उन्होंने पुलिस वाले के साथ गाली गलौज करने लगे, जो कि अब उनको महंगा पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। पुलिस ने डॉक्टर के खिलाफ सरकारी कार्य में बाधा डालने सहित गाली गलौज करने की धारा में मुकदमा दर्ज कर लिया है।
प्राइम टाइम खबरों में आज के लिए इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात, तब तक के लिए आप देखते रहिए Equality News। खबरों की और भी जानकारी के लिए आज ही हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो करना ना भूलें। साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।